हेलो फ्रेंड्स एन वेलकम टू माई चानल आज हम अबजेक्ट ड्राइंग में मग का ड्राइंग सीखने वाले हैं तो इसके लिए हमें आउटलाइन के लिए एजबी पिंसिल का यूज करना है सबसे पहले हम एक सेंटर लाइन याने कि स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे जैसे कि हमने बकेट के लिए भी ड्रॉ किया था उसी तरह किसे हम एक सेंटर लाइन ड्रॉ करेंगे और उसके बाद एक होरिजन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे इसके बाद हम मक की width यानि की उसकी चौड़ाई कितनी लेनी है उसका measurement ले लेंगे जैसे मैं वीडियो में बता रहा हूँ उस तरीके से measurement ले जाती है इस तरीके से हम उसकी चौड़ाई ड्रॉ करने के बाद Central Line को Parallel और दो Line या पर हम ड्रॉ करेंगे दोनो Line Parallel करने के बाद हम मक का उपर हिस्सा यानि की round part ड्रॉ करेंगे जैसे हमने मक के लिए ड्रॉ किया था उसी तरीके से हम उसको ड्रॉ करेंगे इसके पहले मैंने इस चैनल पे how to draw bucket इसके उपर भी एक वीडियो बनाया है आप उसे जरूर देखिए round इससे को proper तरीके से बनाने के बाद हम इसके बीच में और एक सरकल ड्रॉ करेंगे सबी lines को आप light यानि की धुनली रखो क्योंकि यह हमारा final drawing नहीं है इसलिए drawing करते समय HP pencil का use हमेशा करना चाहिए जैसे कि हम यहाँ पर आज कर रहे है इसके बाद मक का broad हिस्सा जो उपर की ओर होता है उसको draw करेंगे उसके बाद हम मक का नीचे का part स्टार्ट करेंगे जो उपर के सरकल के अंदर से थोड़ा स्टार्ट होता है जैसे मैं यहाँ पर कर रहा हूँ यहाँ पर हम slant line draw करेंगे उसके बाद हम जहाँ पर हमारा मक end होगा उसके लिए वहाँ पर एक horizontal line draw करके दूसरी slant line draw करेंगे इस प्रकार से मक का part मीचे से थोड़ा कम होती जाता है इसलिए आपे slanting line हमने draw किया है जिस तरीके से उपर का round हिस्सा हमने लिया था उसी तरीके से base को भी round हिस्से से हमें draw करना है क्योंकि मक गोल आकार में होता है इसके बाद हम मक का important part draw करेंगे यहाँ तक हमारा drawing bucket की जैसा ही था मगर यहाँ से बहुती carefully drawing हमें करना है बच्चे इसी पार्ट में जादा तर गलतिया करते है इसके बाद हम मक का handle draw करेंगे इसके लिए वीडियो में जैसे दिखाया जा रहा है उस तरीके से आप easily इसको draw कर सकते है मैंने इसी चैनल पर elementary और intermediate से related design topic के भी वीडियो upload किये है आप उसे भी चैनल पर जाके देख सकते है इस तरीके से आपका handle का drawing यहाँ पर complete हुआ इसके बाद सभी lines को हम थोड़ा dark याने की detail कर लेंगे अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो like और share करिए और चैनल को subscribe करना ना बुले साथ में bell icon को press करके all mode पे रख दिजिए सब्सक्राइब बटन और press बटन एकी बार press करिए ये चोटी बाते ही हमें एक दूसरे से जोड़े रखेगी इस प्रकार से drawing हमारा यहाँ पर complete हुआ करुआए बटन ना बटन एकी कर दोटने हमारा यहाँ